जय माता दी दोस्तों, शिमला मिर्च और आलू खाना तो सभी को पसंद होता है तो इसकी आज बहुत नए तरीके से हम सब्ज़ी बनाएँगे, जो कि झटपट पाँच मिनट में बनकर तैयार होती है। और ये इसलिए पाँच मिनट में बनकर तैयार होगी क्योंकि हमने इसे बहुत पतले पतले लंबे लंबे स्लाइसेस में काट रखा है तो इसे पकने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। तो इस तरीके से हमने लंबे लंबे आलू, प्याज और शिमला मिर्च को काट लिया, दो टमाटर लिया। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए रेसिपी की तरफ़ आगे बढ़ते हैं। तो हमने गैस पे एक कढ़ाई रख दी है, इसमें हम सरसों का तेल डालेंगे। सरसों का तेल गर्म हो चुका है तो थोड़ा सा पचफोरन डालेंगे। ये पचफोरन थोड़ा हो चुका है तो आठ दस लहसुन की कलियाँ डालेंगे। अब इसके साथ में हम तीन चार हरी मिर्च डाल देंगे। तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर लीजिएगा। इसे हमें सुनहरा होने तक अच्छी तरीके से पकाना है। तो अब हम इसमें प्याज डाल देंगे। प्याज को भी हमें अच्छी तरीके से इनके साथ में सुनहरा कर लेना है। बहुत झटपट चटपटी बनकर तैयार होती हैं। तो देखिए इस तरीके से प्याज भी भून चुकी है तो हम अपने आलू की स्लाइसेस को डाल देंगे इसमें। बिल्कुल पाँच मिनट में ही बनेगी। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपकी सब्ज़ी पाँच मिनट में बनी या नहीं। और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, रोटी, पराठा, जीरा राइस किसी चीज़ के साथ भी खाइएगा तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी और बच्चे भी बहुत प्यार से खाएँगे। आप एक बार इस तरीके से बनाकर उन्हें दीजिएगा। बहुत कम मसालों के साथ में बहुत ज़्यादा हेल्दी बनकर तैयार होती है। तो ये आलू थोड़ी भुन चुकी है तो चलिए इसमें हम शिमला मिर्च भी डाल देते हैं। ये लंबी लंबी पतली पतली स्लाइसेस काटी थी हमने शिमला मिर्च की, वो भी हमने आलू में डाल दी है। अब हम इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे वापस से। तो देखिए बहुत अच्छी तरीके से हमने मिला लिया है इसे। तो अब थोड़ा पकने देते हैं इसे। तो थोड़ी देर के बाद में इसमें चलिए कुछ सूखे मसाले डाल लिए जाए, बहुत ज़्यादा मसाले नहीं जाएँगे। ये हल्दी पाउडर मैंने डाली है, आधी छोटी चम्मच। ये मैं इसमें डाल रही हूँ सब्जी मसाला। अगर आपके पास हो तो डालिएगा, वरना फिर धनिया का पाउडर भी डाल सकते हैं आप। तो ये मेरे पास सब्जी मसाला था, मैंने डाला। ये थोड़ी सी मैंने आधी छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाली है। बस हमें सूखी बनानी है, इसलिए हम इतने ही मसालों के साथ बना रहे हैं। हम और कुछ भी मसाले नहीं डालेंगे क्योंकि हमें ग्रेवी वाली नहीं बनानी है। और सूखी सब्जी में ज़्यादा मसाले अच्छे नहीं लगते हैं। लास्ट में देखिएगा इसका लुक बहुत ही अच्छा आने वाला है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती हैं। तो अब हम इसमें टमाटर डाल देंगे। तो दोस्तों टमाटर के बीज को मैंने निकाल लिया था क्योंकि हम सूखी सब्ज़ी बना रहे हैं और अगर हम बीज वाले टमाटर डाल देंगे तो वो ग्रेवी की तरह हो जाएगी, तो वो अच्छी खिली खिली नहीं लगेगी, तो इसलिए हमने बीज अलग कर दिया है। कभी भी आप भुजिया में टमाटर को डालें तो आप टमाटर के बीज को निकाल दिया कीजिए और नमक को लास्ट में डाला कीजिए। तो नमक हमने स्वाद के अनुसार डाला है। तो थोड़ा सा ढक कर इसे पका लेते हैं। तो ढकने के बाद आइए आपको दिखाते हैं।
ये देखिए बहुत अच्छी तरीके से गल चुके हैं। नमक डालने के बाद में टमाटर, देखिए मैं सामने से दिखा देती हूँ आपको। तो इस तरीके से हमारी सूखी सब्ज़ी को हमने बनाया है। आइए मैं आलू काट के दिखा देती हूँ कि एकदम परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार हुए हैं और वो भी बिल्कुल पाँच मिनट में। तो देखिए आलू बिल्कुल अच्छी तरीके से हो चुके हैं, शिमला मिर्च भी बहुत अच्छी तरीके से हो चुकी है। तो चलिए इसे सर्व करते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आगे किसी अच्छी सी रेसिपी के साथ मिलते स्वस्थ रहे, मस्त रहे। जय माता दी।